जय हिंद साथियों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में Saudi अरब की एक बड़ी अपडेट और साथ में कुछ ज़रूरी खबरों के साथ हाजिर हुआ हूँ। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। Saudi अरब की गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया है कि Saudi अरब के अंदर जो भी छोटी मोटी कंपनियां हैं और उस कंपनी के ऑनर Saudi नागरिक है और उस छोटी कंपनी में गैर मुल्की वर्कर काम करते हैं, तो अब उस कंपनी का जो IQAMA बनेगा उसका जो फीस होगा सालाना नौ से दस हज़ार रुपया होगा। जिस तरीके जैसे बड़ी कंपनियों के वर्कर का जो फीस लगता है सालाना नौ से दस हज़ार रियाल, उसी तरीके से छोटी मोटी कंपनियां जो Saudi अरब के अंदर रन कर रही है, चल रही है, उसके वर्कर के IQAMA का जो फीस लगेगा सालाना वो भी नौ से दस हज़ार रियाल लगेगा। क्योंकि Saudi अरब की हुकूमत ने छूट दे रखी थी छोटी कंपनियों के लिए, छोटी मोटी जो कंपनियां Saudi अरब के अंदर रन करी है उसके उसमें जो गैर मुल्की वर्कर काम करते हैं तो उसके IQAMA का जो फीस होगा सौ रियाल होगा, क्योंकि Saudi अरब की हुकूमत ने उसको छूट दे रखी थी। लेकिन अब पंद्रह दिन के बाद ये जो छूट थी ये ख़त्म हो जाएगी और इस छोटी कंपनियों के वर्कर का जो फीस होगा IQAMA का वो नौ से दस हज़ार रियाल सालाना होगा। और ये भी अपडेट है कि जो लोग गैर मुल्की छोटी मोटी कंपनियों का वीज़ा लेकर के Saudi अरब के अंदर आते हैं और बाहर काम करते हैं, किसी दूसरी जगह पे कंपनी हो या किसी भी जगह पे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं Saudi अरब के अंदर, और क्योंकि उसके IQAMA का जो फीस होता है सौ रियाल होता है तो उसको आसानी होता है बाहर काम करने में। तो अब ऐसे लोगों के IQAMA का भी जो फीस होगा सालाना नौ से दस हज़ार रियाल होगा। तो जो भी गैर मुल्की भाई छोटी मोटी कंपनियों में काम कर रहे हैं या छोटी मोटी कंपनियों का वीज़ा लेकर के Saudi अरब के अंदर आते हैं और किसी दूसरी जगह पे जाके काम कर रहे हैं, तो आप सावधान हो जाइएगा, क्योंकि 10 से 15 दिन के बाद ये जो नियम था Saudi गवर्नमेंट का जो छूट था वह ख़त्म होने वाला है और आपको भी बड़ी कंपनियों के वर्कर की तरह सालाना नौ से दस हज़ार रियाल इकामे का आपको पेमेंट करना होगा। इस खबर को लेकर के ट्विटर पे बहुत सारे लोग हुकूमत से सवाल कर रहे हैं कि इस तरीके का नहीं होना चाहिए, क्योंकि छोटी मोटी जो कंपनियां हैं उस वो इतना प्रॉफिट नहीं कर पाती है कि वह अपने वर्कर का नौ से दस हज़ार सालाना उसके इकामे का पेमेंट करे गवर्नमेंट को। हो सकता है कि ये जो छूट था ये कंटिन्यू हो और आपको नौ से दस हज़ार रियाल पेमेंट करना ना पड़े।